बच्चों, कई बार ऐसा होता है ना, हम कुछ अच्छा करने जा रहे हैं, हो जाता है कुछ गलत। ऐसा ही मेरे साथ ही हुआ। बच्चों, आज मैं करूंगी आपकी ढेर सारी प्रॉब्लम्स को मिनटों में दूर। इस वीडियो को पूरा देखिए। गर्मियों में आप भी परेशान होते हो कि नहीं? चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। बच्चों, अब चलते हैं उस जले हुए कपड़े को ठीक करने के लिए, जिस टॉप को मेरे बुटीक वाले ने भी ठीक नहीं करके दिया। चलिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, इसे बंद करने के लिए कच्चे टाके लगा दिए हैं, जिससे इसके धागे ना निकलें। अब हम इसे पूरी कोशिश करेंगे इसे ठीक करने की। तो यहाँ पर मैंने एक फ्रेम ले लिया है। फ्रेम है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तब भी बन जाएगा, पर फ्रेम से ना कस जाता है। अब चारों तरफ आप डॉट लगा लीजिए। गैप तो काफी बड़ा है, लेकिन फिर भी हमें एक शेप तो देना ही होगा, राउंड या फिर पत्ती का। तो इस तरीके से आप शेप दे दीजिए। बहुत ही आसान है इस होल को ठीक करना। मैंने पहले भी एक कपड़े पर किया था, मुझे अच्छा लगा, वही ट्रिक मैं यहाँ पर फॉलो करूंगी। आज मेरे पास बहुत अच्छे थ्रेड नहीं है, वैसे आप इसे थ्रेड से, ऊन से, ऊन से करोगे तो और ही अच्छा, मतलब आपको, अ, बहुत जल्दी बना पाओगे। और ऊन से क्या होता है, सर्दियों में कोई स्वेटर अगर इस तरीके से हो गया तो स्वेटर को भी आप बना पाओगे। यहाँ पर मैंने निडल में डबल धागा डाल दिया है। ऊपर जो नोक साइड है वहां पर मैं उसको निकाल रही हूँ। अब साइड में जो पार्ट है वहां से मैं डाल के और निकाल रही हूँ। आप मेरे सुनने से ज्यादा इसे देखेंगे ना तो ज्यादा समझ पाएंगे। राइट साइड से मैं निकाल रही हूँ और लेफ्ट साइड से निकाल कर नीचे की तरफ मैं निडल को डाल रही हूँ। ये देखिए, मैंने इधर से निकाल कर इधर कर दिया, मतलब नीचे से डालना पड़ रहा है। अगर छोटा होता तो बिल्कुल पास में ही वहीं से हो जाता। और बिल्कुल गैप नहीं रखा है मैंने, हर बार मुझे ऐसा ही करते जाना है। बहुत छोटा सा गैप लेते हुए इस तरीके से मुझे बनाना है। जब भी धागा खत्म हो जाए तो नीचे लेकर दूसरा धागा जोड़ दीजिए। यहाँ पर ऑफ वाइट कलर का धागा और ज्यादा अच्छा लगता, पर मेरे पास नहीं था। येलो भी चलेगा, कोई इश्यू नहीं। इसी तरीके से मैं बस ये तीनों तरफ निकालते हुए और मैं पूरे इसको कंप्लीट कर रही हूँ। जब भी मेरा धागा खत्म हुआ, मैंने धागा नीचे से चेंज कर दिया। मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, एक पत्ती सी बनती जा रही है ना, बढ़िया सी। और यहाँ जो एक साइड मेरे को बड़ी सी लग रही थी पत्ती, तो मैंने उसका जो मार्क है उसको बचाते हुए इस तरीके से कर लिया है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कढ़ाई, सिलाई, मुझे ये सब काम करने में बहुत मजा आता है। आपको आता है कि नहीं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। अब यहाँ पर अगर आपके पास कुछ पर्ल्स हो या जो भी हो मैचिंग का, उसे आप अटैच भी कर दीजिए। यहाँ मेरे पास ग्रीन कलर का है, ये मैं इसके ऊपर अटैच कर देती हूँ। हमारे पास कई ऐसी चीजें होती है ना जो पुराने कपड़ों से निकलती हैं, या फिर कोई पर्स का या बैग का या कोई भी ऐसा सामान होता है जिसे आप यहाँ पर अटैच कर सकते हो। अब चाहे हम वॉश करेंगे तब भी ये खुलेगा नहीं, लास्ट में इसे पक्का जरूर करें, नहीं तो वो पूरा खुल जाएगा। तो ये छोटे-छोटे काम कितने आसान हो जाते हैं ना। कैसा लगा आपको ये क्रिएटिविटी, मुझे जरूर बताइए।
तो बच्चों, यहाँ पर शूज के लेसेस तो सूख गए हैं। अब मुझे अड़चन आ रही थी कि इसे मैं कैसे सही डिजाइन से बनाऊं। फिर मुझे याद आया बचपन में व्हाइट शू को अक्सर हम लोग इस तरीके से उसके लेसेस बांधते थे। वो बहुत छोटे लेसेस होते थे, ये बड़े हैं, लेकिन हम कोशिश तो कर ही सकते हैं। चलिए मैं शुरू करती हूँ इसे बांधने के लिए। सबसे पहले करना क्या होगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास लगे बेल आइकन को दबाइए, जिससे होगा ये जो भी मैं आपके लिए ट्रिक्स दूंगी, जो भी मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगी, उसका नोटिफिकेशन आप तक फटाफट से मिलेगा। सबसे पहले करना क्या होगा, लेसेस को इस तरीके से होल्स में डालकर आप पूरा इक्वल पार्ट कर लीजिए। उसके बाद अपनी रिंग में फंसाते हुए इक्वल ही इस तरीके से आप इसके लूप्स को छोड़ते जाइए। जब आप इस तरीके से लूप्स को छोड़ देंगे, लास्ट में वो छोटा सा पार्ट बच जाएगा लेस का, जिसे हमें बांधने की जरूरत होती है। अब दूसरा वाला लेस ले लीजिए, उसे इस तरीके से उस लूप में फंसाते हुए और होल में से निकालते जाइए। बहुत आसान है इसे बनाना, हालांकि ये कोई बड़ा काम नहीं है, लेकिन कई बार ऐसा होता है हम लोग कोई काम करते हैं वो नहीं समझ आता है, तो हम फटाफट से इस तरीके से उस काम को कर सकते हैं। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये शूज में लेसेस डालने का तरीका? एक और प्रॉब्लम आती है बच्चों, गर्मियों में स्मेल हर चीज से आती है, जैसे कि सॉक्स में से बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। अगर आप शूज़ भी सॉक्स भी सुबह से शाम तक पहने रहते हो, पसीना ज़्यादा आने की वजह से इतनी गंदी स्मेल आती है कि बहुत ही बुरा सा लगता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए क्या करना चाहिए? सुबह जब आप नहा के पैर साफ कर लेते हो तो उसे साफ करना तो ठीक है, उसे सुखाना भी जरूर है टॉवेल से। उसके बाद जब आप सॉक्स पहन रहे हो, सॉक्स में थोड़ा सा टेलकम पाउडर डाल दीजिए। टेलकम पाउडर डालने से ये होगा कि आपको पसीना बिल्कुल नहीं आएगा। जब पसीना आएगा ही नहीं तो आपके सॉक्स में से स्मेल आएगी ही नहीं, और सॉक्स की स्मेल इतनी गंदी होती है कि सामने वाले को बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है। इस बड़ी सी प्रॉब्लम को एक छोटी सी ट्रिक से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दीजिए। हम शू रैक बनाते हैं, इतना बड़ा बना लो, लेकिन घर के मेंबर्स आजकल इतने सारे जूते सभी लोग रखने लगे हैं, हम सभी, जिससे प्रॉब्लम तो आती है। जितना भी बड़ा शू रैक होता है लेकिन जूते ऐसे कि गिरते रहते हैं। अब उनको कैसे मैनेज करें, तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारे पास कई बॉक्सेस आते हैं तो उन बॉक्सेस को हम यूज़ नहीं करते, उनको हम फेंक देते हैं, और फेंकना भी चाहिए, लेकिन कुछ बॉक्सेस को आप रख सकते हो जो आपकी नाप के हैं, जो आपकी पसंद के हैं। जैसे आपके जूते अगर उस बॉक्स के अंदर आ जाते हैं तो वो आपकी नाप के हो गए। तो आप इस तरीके से अगर ऑर्गेनाइज करोगे ना, एक बॉक्स के अंदर आपने दो जोड़ी रख दी, उसके ऊपर एक दो जोड़ी और रख दी, या एक जोड़ी बड़ी है तो वो रख दी, साइड से आपको जगह मिल गई, एक और जूते की जोड़ी रख गई। तो मतलब शू रैक में जिस रैक के अंदर आप सिर्फ दो जूते ही रख पाते थे, अब आप चार चार रख पाओगे। तो ये छोटी सी ट्रिक है। अगर आपके यहाँ भी कई ऐसे बॉक्स होते हैं जिनका यूज नहीं समझ आता और आपको भी शूज रखने में दिक्कत आती है, तो आप इस तरीके से उसे ऑर्गेनाइज कर सकते हो।